Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि अच्छे ही होंगे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और आज हम कवर करेंगे उत्तराखंड शिक्षा, भाषा, साहित्य, पुस्तकें एवं पत्र-पत्रिकाऐं। ये है आपका अध्याय नंबर 17 का PART-2। तो चलिए आज के MCQs शुरू करते हैं। और आपके पास है पहला क्वेश्चन, ईश्वर पूजा की पद्धति प्रमुखतः कहाँ होती है? यानी ये क्वेश्चन है कि ईश्वर पूजा की जागर पद्धति प्रमुखतः कहाँ होती है। यहाँ पे आप जागर कह सकते हैं। तो आपका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कहाँ? उत्तराखंड में। जागर के माध्यम से उत्तराखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में अपने कुल देवता, ग्राम देवता, इष्ट देवता और लोक देवता का आह्वान किया जाता है। यह आह्वान एक मानव शरीर में देवता के अवतरण के लिए किया जाता है। उम्मीद की जाती है कि देवता अवतरित होकर व्यक्ति, परिवार, गांव या समुदायों के कष्ट, परेशानियों का कारण बताएगा। जागर उत्तराखंड के गढ़वाल और कुमाऊं मंडलों में प्रचलित पूजा पद्धतियों यानी वर्शिप सिस्टम में से एक है। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बोली उत्तराखंड की नहीं है? Option A Kumaoni, option B Jaunsari, option C Garhwali और ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं है। तो इसमें आपका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। आपका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी उत्तराखंड की बोली ये सभी हैं, कुमाऊनी, जौनसारी, गढ़वाली। ये क्वेश्चन पिछली वीडियो में भी आया था, तो होपफुली कि आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका होगा। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। और अगला क्वेश्चन है, आयुष ग्राम का संबंध क्या है? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, आयुर्वेदिक शिक्षा से। आयुष ग्राम एक अवधारणा है जिसमें प्रति ब्लॉक एक गांव को आयुष जीवन शैली के तरीकों व अभ्यास को अपनाने तथा स्वास्थ्य परिचय के उपचारों के लिए चयनित किया जाएगा। You can join our online class with Kaushik sir. 7409287156 is our WhatsApp number. You can message us या कॉल अस। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए हिमालय का इतिहास doctor Ajay Rawat, option B Mussoorie medley professor Ganesh Saili, option number C Himalayan travels Jot Singh Negi और ऑप्शन नंबर डी है होली हिमालय ई सैरमन ओकलेजी। तो आपका जो सही आंसर है यानी जो सुमेलित नहीं है वो है ऑप्शन नंबर ए हिमालय का इतिहास डॉक्टर अजय रावत। यानी ये हिमालय का इतिहास जो पुस्तक है वो डॉक्टर अजय रावत ने नहीं लिखी। हिमालय का इतिहास के पुस्तक के लेखक जो थे वो थे आपके मदन चंद्र भट्ट जी। आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा मदन चंद्र भट्ट जी। ओके, तो होपफुली आपका ये कंप्लीट हो चुका होगा। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, राज्य के किस विश्वविद्यालय को 2009 में केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया था? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, एच एन बी गढ़वाल विश्वविद्यालय। यानी राज्य के एच एन बी गढ़वाल विश्वविद्यालय को 2009 में केंद्र केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया था। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, जो सुमेलित नहीं है, स्वाधीन प्रजा अल्मोड़ा। इसके बारे में कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं, इसीलिए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और BNT उत्तराखंड नाम से एक दूसरा चैनल है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि उस चैनल में हम अपलोड करने वाले हैं केवल उत्तराखंड वाइज टॉपिक्स। और अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, सुमेलित नहीं है, गोविंद वल्लभ पंत प्रजाबंधु। और बाकी आपके ये सुमेलित है, मुकुंदीलाल, तरुण कुमाऊं, विक्टर मोहन जोशी, स्वाधीन प्रजा और भक्त दर्शन कर्मभूमि। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? हिमालयन डिस्ट्रिक्ट गजेटियर्स एटकिंसन और हिमालय की यात्रा जोध सिंह नेगी, Garhwal gazetteers H G Walton और Garhwal ancient and modern Patiram. तो आपका जो सही आंसर है जो सुमेलित नहीं है वो है हिमालय की यात्रा जोध सिंह, यानी आपका आंसर सही नहीं है। हिमालय की यात्रा के लेखक थे काका साहेब कालेलकर जी। ओके, काका साहेब कालेलकर जी। तो काका साहेब कालेलकर के नाम से विख्यात दत्तात्रेय बालकृष्ण कालेलकर भारत के प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री शिक्षा शास्त्री, पत्रकार और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। निबंध संग्रह के लिए उन्हें सन 1965 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और इन्होंने जो ये पुस्तक लिखी हिमालय की यात्रा, वो लिखी थी सन 1948 में। तो चलिए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, विद्यालय शिक्षा हेतु राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर आ जाएगा, नरेंद्र नगर में। राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद वर्ष 2006 में नरेंद्र नगर यानी टिहरी में गठन किया गया था। जून 2018 में इस परिषद के कार्यकाल को रातों रात नरेंद्र नगर से देहरादून शिफ्ट किया गया था। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और, अगला क्वेश्चन है, हिमालयन गजेटियर्स के लेखक कौन थे? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है ई एटकिंसन। हिमालयन गजेटियर्स के लेखक एडवर्ड एटकिंसन थे। ई एटकिंसन का पूरा नाम था एडवर्ड एटकिंसन। ये क्वेश्चन तो पिछली वीडियो में भी आया था, तो होपफुली कि आपका ये कंप्लीट हो चुका होगा। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, उच्च शिक्षा के नियंत्रण निर्देशन हेतु उच्च शिक्षा निदेशालय की स्थापना की गई है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, हल्द्वानी में। राज्य में विद्यालय शिक्षा संबंधी मूल्यांकन एवं प्रशिक्षण के लिए जनवरी 2002 में नरेंद्र नगर यानी टिहरी में राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई थी। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन है, उच्च शिक्षा के नियंत्रण निर्देशन हेतु उच्च शिक्षा निदेशालय की स्थापना की गई है, यानी कहाँ की गई है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, हल्द्वानी में। इसके बारे में कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, इसीलिए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, गुरुकुल कांगड़ी विद्यालय की स्थापना स्वामी श्रद्धानंद ने हरिद्वार में कब की थी? ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है 1902 में, 1902। इस विद्यालय की स्थापना दयानंद सरस्वती के परम शिष्य स्वामी श्रद्धानंद ने सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ में पंजाब के गुजरांवाला में की थी, लेकिन 2 मार्च 1902 को इसका स्थानांतरण हरिद्वार में कांगड़ी में कर दिया गया था। और अगला हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, जो सुमेलित नहीं है, हिमालय के खस आचार्य धर्मानंद। तो आपका इसमें जो सही जो कि हिमालय के खस जो पुस्तक लिखी है वो लिखी है डॉक्टर डी डी शर्मा ने, doctor D D Sharma. Hopefully आपका ये कंप्लीट हो चुका होगा। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्न पत्रिकाओं व निकलने के स्थान में कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, जो सुमेलित नहीं है, युगवाणी हरिद्वार। यानी युगवाणी जो पत्रिका है वो कहाँ से निकलती है? तो युगवाणी देहरादून से प्रकाशित होने होती है और ये वहाँ की मासिक पत्रिका है। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न पत्रों व निकलने के स्थानों में कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है, जो सुमेलित नहीं है, वो है कर्मभूमि टिहरी। कर्मभूमि जो कि लैंसडाउन यानी पौड़ी से प्रकाशित होती है और ये एक साप्ताहिक पत्रिका है। होपफुली आपका ये कंप्लीट हो चुका होगा और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न पत्रों व उन, उनके निकलने के स्थानों में कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, हिमवंत लैंसडाउन, यानी हिमवंत देहरादून से निकलने वाला पत्र है और ये एक साप्ताहिक पत्र है। लैंसडाउन से नहीं निकलता है, देहरादून से निकलता है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन है, वेदमाला किसकी रचना है? तो आपका जो सही आंसर है वो है हरिराम धस्माना जी की। हरिराम धस्माना जी ने वेदमाला की रचना की है। और हरिराम धस्माना ने अपनी पुस्तक वेदमाला में गढ़वाली और वैदिक संस्कृति शब्दों की एक सूची दी है, जिसमें बताया गया है कि गढ़वाली में कई शब्दों का प्रयोग वैदिक रूप में ही होता है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कविता सिंहनाद निम्न में से किसकी रचना है? तो वो है ऑप्शन नंबर ए और सॉरी बी भजन सिंह। प्रसिद्ध कविता सिंहनाद भजन सिंह की कविता है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है वो है, प्रसिद्ध कविता उठो गढ़वाली कविता निम्न में से किस कवि की है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है सत्यनारायण रतूड़ी जी। सत्यनारायण रतूड़ी जी ने उठो कविता यानी उठो गढ़वाली कविता लिखी थी। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, जो कि सुमेलित नहीं है, हिमालय या हिमालयन फोकलोर बैरिस्टर मुकुंदीलाल। ये लिखी थी आपकी तारादत्त गैरोला जी ने। इनको ओ, ओकले जी भी कहते हैं, तारादत्त गैरोला, या आप पीछे से ओकले भी लगा सकते हैं। और इन्होंने ये जो पुस्तक लिखी वो लिखी सन उन्नीस सौ पैंतीस में।
तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए आप
आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। होपफुली आज की वीडियो में आपने कुछ सीखा होगा और आपको वीडियो पसंद आई होगी। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलूँगा इसी लेसन के तीसरे पार्ट में आप लोगों के साथ। तब तक के लिए tata bye bye, take care, thanks for watching, stay connected, stay blessed.